सहरा मउं, उत्तर पिली भी, एक ही गाउं के एक ही महले में रहने वाले तीन मासूमों को एक तालाब में एक साथ डूब कर मौत हो जाने की घटना ने लोगों को जखचूर कर रख दिया जो हाँ, एक साथ तीन मासुमों की मौत ने घटना, मौत की घटना ने हर किसी को जब चूर कर रगत दिया, तीनों के परिजिनों पर दुखों का पहाट टूर पड़ा, नतक लोकेंद्र दस वर्ष, स्वपनिल, नो वर्ष वर सचिन, नो वर्ष के माता पिता का रोरो कर बु पानी में नहाने लगे, लेकिन दूसरे बच्चों ने मना किया, बच्चे नहीं माने, पानी में नहाने लगे, जिससे तीनों बालक घट्डे में डूब लगे, जिसके सूचने अकलिकी ने आकर परिजिनों को दी, परिजिनों ने अनन फानर में तीनों बच्चों को बहार निकाला एक निजी चिकत्सक को दिखाया चिकत्सक ने तीनों मासुमों को मुर्थ घोशित कर दिया गटना के बाद पुरी गाउं में मातम छाले इस घटना ने सभी को जट्यूर कर रख दिया पागत तुरंद मौके पर पहुंची सेरा मों उत्री थाना प्रभाली वही कि आपने निकाला है क्या आपका नाम है शत्रपाल आप इसी गाउं पठेन में रहते हैं यह सब क्या हुआ जरा बताईए है बालक इसमें डूब के उजर गया अच्छा कैसे तो आपको सूचना कैसे मिले एक बालक छोटा सा बो बताने गया था फिर आप कहां थे हम घर पे पहले गड्डे हैं या निकाले गड़ेत की क्या है यह मिट्टी बनती है रहे हैं यह पास में भट्टा लगा हुआ है किसका भट्टा एए गुर्पया सिंग्धा कितना पानी होगा यहां जब आपने इस बच्चों को निकाला कम शे कम इसमें आठ फूट पानी इसके तो यह जो है इससे पहले कोई तालाब नहीं है तो खेत दिख रहा है खेत था पहले अच्छा तो यह किसके द्वारा कोडा गया है यह भाई भट्टा मालिक के द्वारा कोडा क्या नाम है भट्टे वालों का अच्छा गुर्पेज सिंग नाम है इनका तो इसमें अभी आपके यह जो घटना हुई है इसके बारे में आप क्या कहेंगे नहीं हमने सुना है कि अच्छा बाहर से आप आ रहे हैं यानि अभी बच्चे जो है उनकी तीन बच्चे जो है डूब करके मौत हुई है उनकी ठीक अच्छा बाइसाब दन्यवाद थाना शेरम उत्री के ग्राम पठीयन गाहों में आज ताला में तीन बच्चे जिनकी उम्री लभगर आठ से दस वर्स के भीच में थी फूल लेने गए थी इसमें ताला में डूपएन के मृत्तु हो गई है तीनों सबों को ग्रामीन दारे की मिदस से आनने कांदी हो गया है अब यह विधिक कारवाई की जाने है